तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। तो जैसे कि अभी रीमेडिकल में टोटल कितने मेडिकल स्टूडेंट फिट हो रहा है और मेडिकल कैसे चेकअप हो रहा है रीमेडिकल का, बहुत सारे भाई बहन ने कमेंट किया था कि उसका प्रॉब्लम है, उसका कैसे चेकअप हो रहा है, केरी एंगल में, डेंटल में, फ्लैट फुट में, उसका सर्जरी पॉइंट में, बीपी में, हार्ट बीट में, A to Z full information आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मिलेगा। लेकिन उससे पहले कुछ जानकारी देख लीजिए। जैसे कि एक भाई है, इन्होंने पूछा था, इसका बिहार का है, 16 सितंबर को इसका मेडिकल था। इन्होंने बोला है कि 30 लड़कों में से 17 लड़कों का रिफर किया है एंड 13 लड़कों को में से 12 लड़का को फिट एंड एक लड़का को पैर के नास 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 में अनफिट कर दिया, मतलब वेरिकोस में, ठीक है। उन्होंने उसका एक सवाल किया था कि ऐसे ऐसे मेडिकल फिट हो रहा है। ये है मतलब आपका बिहार में, अभी ऑल ओवर इंडिया में ऐसे ही एक परसेंटेज है, मतलब आपका टोटल थर्टी है तो टोटल थर्टी, टोटल थर्टी कोई भी मतलब ऑल ओवर इंडिया में टोटल मैक्सिमम एटीन बंदा फिट हो रहा है और एबसेंट दो एक ऐसे ऐसे करके एबसेंट है, ज़्यादा एबसेंट नहीं है। और अभी तो जस्ट दो से तीन दिन मेडिकल स्टार्ट हुआ है और अभी all over India border district का मेडिकल स्टार्ट है। अभी तक मेरे ख्याल से जनरल डिस्ट्रिक्ट का मेडिकल स्टार्ट नहीं हुआ है, ऑल ओवर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का ही मेडिकल स्टार्ट है। उसके बाद आपका जो मेडिकल, जैसे कि आप देख सकते हो नागपुर में, नागपुर में देख सकते हो इन्होंने सत्रह की जगह सेवेंटी वन कर दिया है, तीस में से चौबीस फीट नागपुर महाराष्ट्र में, नागपुर में तीस में से चौबीस फीट, ठीक है। अभी चलिए और कुछ देख लेते हैं, जैसे कि आसाम, एक सेकेंड, आसाम में देख सकते हो, आसाम में जो फीट है सत्रह नौ को, Assam R M E report A and B B S F देख सकते हो, absent thirteen, sorry absent zero, present three, fit दस, अनफिट बीस, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा जो अनफिट हो रहा है ए प्लस बी ग्रुप में, मतलब जिसका आंख वाला पॉइंट है उसका मतलब अनफिट हो रहा है ऑल ओवर इंडिया के। जो वेस्ट बंगाल के अंदर जो कैंप है, जो कल्याणी कैंप, कल्याणी कैंप के अंदर क्या हो रहा है मैं बता दूं कि उस कैंप के अंदर जो सबसे जो नॉर्मल पॉइंट है, मतलब जिसका स्किन में प्रॉब्लम, कुछ ओवर वेट है, किसका अंडर वेट है, कुछ आ, मतलब सब सबसे जो इजी पॉइंट है वो मतलब फिट हो रहा है। क्योंकि देखिए सभी को ज़्यादा टाइम मिल गया है, इसलिए उसको मतलब जिसका स्किन में प्रॉब्लम है तो तो आसानी से उसका ठीक हो जाएगा, ठीक है। अभी चलिए देख लेते हैं और कुछ सेंटर का। देख सकते हो सीआरपीएफ का भुवनेश्वर तीस कैंडिडेट, जीरो एबसेंट, सोलह अनफिट, चार पेंडिंग, ठीक है, दस फीट, दस फीट। मतलब ऐसा नहीं है कि सब लोग एक सभी लोग ज़्यादा ज़्यादा फिट हो रहे हैं, क्योंकि इस बार बहुत सारे भाई बहन को रिजेक्शन मिला है, बहुत सारे लोगों ने नॉट अप्लाई किया था, ठीक है।
तो चलिए और कुछ स्टेट का देख लेते हैं, ठीक है। और कुछ जो यूपी में है, यूपी में भी UP, Bihar, West Bengal, Jharkhand, Jammu and Kashmir, all over India में जो भी स्टेट है, गुजरात, उसके बाद जो भी स्टेट है, पंजाब, हरियाणा, सभी स्टेट में कम से कम सिक्सटी परसेंट के आसपास सी ग्रुप में, सी ग्रुप में सिक्सटी परसेंट के मतलब एक रेशियो क्वालिफाई कर रहा है, सिक्सटी परसेंट। अभी अब जो आप जब भी ए और बी, ए और बी को जब आप कैलकुलेशन करोगे, ए एंड बी को, तब उसका रेशियो सेम टू सेम आ जाएगा, फोर्टी से फाइव परसेंट, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अभी बता दूं कैसे चेक हो रहा है रीमेडिकल, जिसका मतलब कैरी एंगल में है लेफ्ट हैंड या राइट हैंड, उसको पहले डॉक्टर सब चेक कर रहे हैं, कोई डाउट हो रहा है तो उसको मतलब प्राइवेट हॉस्पिटल लेकर उसका एक्सरे वगैरह करके उसका रिपोर्ट आने के बाद मतलब आपको रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं, उसको फिट या अनफिट कर रहे हैं, ठीक है। ज़्यादातर कैरी एंगल में फिट क्वालिफाई कर रहा है। और नौकनी में इस बार नौकनी में ज़्यादा मतलब ऑर्थोपेडिक मतलब ऑर्थो में नौकनी में सबसे ज़्यादा अनफिट हो रहा है। ऐसा ना समझे कि आपको रीमेडिकल सेंटर में नौकनी दिया था अभी आप अनफिट हो जाओगे। जस्ट जिसका पैर घुटनों से ठेक रहा है वही बंदा मतलब अनफिट हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। और जिसका फ्लैट फुट है मतलब पैर सीधा लंबा है, ऐसा नहीं है, ठीक है, तो जिसका फ्लैट फुट है वो भी बंदा अनफिट हो रहा है रीमेडिकल से। जिसका डेंटल प्रॉब्लम है, जिसका दांत में बहुत ही कुछ प्रॉब्लम है, वो अनफिट हो रहा है। और जो डीएनएस है वो तो बिल्कुल फिट है, डीएनएस में चेकअप हो रहा है, मतलब ऐसे बैठ बैठने के लिए आपको बोलेगा, उसके बाद आपको जस्ट आपको नाक नाक चेक करेगा, उसके बाद आप क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। और जो सर्जरी पॉइंट है वो डॉक्टर के डिपेंड करता है, डॉक्टर से डिपेंड करता है। और जो मतलब आपका जो बीपी और BP and heart beat, BP में क्या हो रहा है, बीपी जो ब्लड प्रेशर है, बीपी में आपको टेंशन मतलब दो से तीन बार आपको चांस दिया जाता है। बहुत सारे ऐसे सेंटर है, चार बार भी सेंटर दिया जा रहा है। जिसको ज़्यादा टेंशन हो रहा है वो बंदा मतलब आप अनफिट हो रहे हो रहा है, ज़्यादा अनफिट नहीं हो रहा है। और जो आँख वाला है कलर विजन, वो तो परमानेंट अनफिट, वो बंदा अनफिट हो रहा है। ऐसा ना सोचिए कि आप पैसे देखकर या आप कुछ किताब पढ़कर आप रट के रट के चले जाओगे, लेकिन ट्रेनिंग सेंटर में भी आपका एक मेडिकल होता है, जिसका कलर विजन है उसका मेरे ख्याल से कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो यही बताना चाहता हूँ। और जो आपका जो पॉइंट है मतलब कुछ जिसका बहुत सारा सर्जरी है, सर्जरी में डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है आपको कैसे चेकअप हो रहा है, डीएनएस में भी फिट हो रहा है, ठीक है। तो चलिए और कुछ देख लेते हैं। हम्म, ऐसे ऐसे करके सभी को मतलब मेडिकल हो रहा है। अभी आप देख सकते हो जो हैदराबाद है, हैदराबाद में 20 फीट नौ अनफिट एक एबसेंट सत्रह नौ दो हज़ार बीस को, ठीक है। ये हैदराबाद का रिपोर्ट है। तो ऐसे मतलब आपको मैं एक बताना चाहता हूँ एक चीज़, जो इस बार मतलब कि ज़्यादातर आपका कलर विजन, उसके बाद आपका डेंटल फ्लैट फुट, उसके बाद आपका नौकनी, इस पॉइंट में ज़्यादातर अनफिट हो रहा है, ठीक है। और कुछ प्रॉब्लम नहीं है रीमेडिकल में। और भी कुछ सवाल चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसका वीडियो कर दूंगा। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।